Lines and angles जो कि ज्योमेट्री के लिए एक बेस बनाने का काम करता है। चलिए इस चैप्टर के एग्जाम्पल करते हैं। Example number वन देखते हैं। इन फिगर 6.9 देखिए यहाँ पर फिगर दे रखा है, lines PQ and RS intersect each other at point O। यहाँ पर देखिए एक लाइन है PQ और दूसरी लाइन है RS, ये O point पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी कि एक दूसरे को कट कर रहे हैं, ठीक है। If angle POR is to angle ROQ, इन दोनों एंगल के बीच का जो रेशियो दे रखा है फाइव इज टू सेवन। देखो POR यानी कि ये वाला एंगल और ROQ ये वाला एंगल, इन दोनों एंगल का एक एंगल ये और दूसरा एंगल ये, इन दोनों एंगल का जो रेशियो दे रखा है five to five is to seven. Find all the angles. तो यहाँ पर देखिए जितने angles बनते हैं वो हमें पता करने हैं, या चार angles बनते हैं हमें उनको पता करना है। देखिए इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। आप दोनों तरीका देखना फिर बताना कि आपको कौन सा मेथड ज्यादा अच्छा लगा। तो पहला तरीका हम करते हैं, देखो जो दो एंगल के बीच में जो रेशियो दे रखा है ना, हम इनको मान लेते हैं। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ लेट, देखो POR पहले लिखा है तो लेट एंगल POR, यहाँ देखो POR है 5 और ROQ है 7, ये 5 और 7 नहीं है, इनके साथ कुछ एक मल्टीपल है। तो मैं मान लेता हूँ एंगल POR को 5x और जो दूसरा एंगल है, दूसरा एंगल यानी कि ROQ and angle ROQ उसको ले लेता हूँ यहाँ पर कितना 7x, ठीक है। जब भी हमारे रेशियो दे रखे हो तो हम इनके साथ x ले लेते हैं, यानी पहला वाला 5x दूसरा वाला 7x। अब देखिए ये दोनों एंगल POR और ROQ दोनों इस स्ट्रेट लाइन पर लाई कर रहे हैं, यानी ये एंगल और ये एंगल इस स्ट्रेट लाइन पर लाई कर रहे हैं। इसका मतलब इन दोनों का सम कितना होगा 180 डिग्री, क्योंकि ये दोनों एंगल क्या हैं, linearpair हैं, ठीक है। हम यहाँ पर लिख देते हैं angle POR plus angle ROQ equal to होंगे किसके बराबर, 180 डिग्री के बराबर, क्योंकि क्या है ये linearpair है। और linearpair एंगल कौन से होते हैं, जो एक स्ट्रेट लाइन पर बनते हैं। जैसे एक स्ट्रेट लाइन थी, एक एंगल ये बना, एक एंगल ये बना, तो स्ट्रेट लाइन पर हमेशा दोनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है। अब ये कितना है 5x और दूसरा है हमारा 7x, तो 5x plus 7x equal to 180 degree, दोनों को जोड़ देते हैं तो ये आ जाएगा 12x, 12x equal to 180 degree. यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लेते हैं, x आ जाएगा 180 अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। डिवाइड कर देते हैं, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व बचेगा six, six zero sixty, twelve five जा सिक्सटी। देखो x की वैल्यू आई 15, मैं ये नहीं कह रहा कि ये कोई एंगल है, यहाँ पर जो मल्टीपल है ना P O R equal to five X था, तो फाइव इंटू एक्स, हम यहाँ से x की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे, निकाल लेंगे और दोनों एंगल हमारे आ जाएंगे। तो देयरफॉर एंगल POR कितना आ जाएगा, एंगल POR आ गया हमारा फाइव एक्स, तो फाइव इंटू एक्स मतलब इंटू का मतलब यहाँ फिफ्टीन, तो इंटू फिफ्टीन, तो फिफ्टीन फाइव सेवेंटी फाइव होता है, तो ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव डिग्री। ऐसे दूसरा एंगल ROQ था तो लिख देंगे एंगल ROQ कितना था, सेवन एक्स था ना, तो सेवन एक्स यानी सेवन इंटू फिफ्टीन, ठीक है, तो फिफ्टीन सेवन जो होता है वन हंड्रेड फाइव।
इस तरह से ये हमारे दोनों एंगल आ गए। लेकिन हमें क्वेश्चन में पूछा था ना फाइंड ऑल द angles, तो बचे दूसरे एंगल कौन से? देखो ये एंगल जितना होगा उतना ही एंगल होगा ये, क्योंकि देखिए जब भी इस तरह की दो लाइन कट करती है ना तो ये अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं? वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। ऐसे ही जैसे ये एंगल आया जितना उतना ही एंगल आएगा ये, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, इसको इस तरह से ये रिंग लगा देता हूँ इसमें, तो ये दो लाइन जैसी बनी हुई है, तो ये इसके इक्वल और ये सिंगल सिंगल इसके इक्वल। इनको हम क्या बोलते हैं? वर्टिकली अपोजिट एंगल। जब भी कोई दो लाइन क्रॉस करती हैं, दो लाइन कट करती हैं इस तरह से, तो ये अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर पी ओ आर का अपोजिट पी ओ आर यानी कि एस ओ क्यू होगा, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ एंगल एस ओ क्यू किसके बराबर होगा? एंगल पी ओ आर के बराबर। और एंगल पी ओ आर कितना था? 75। तो एस ओ क्यू ये भी कितना आ गया? 75 डिग्री। रीजन हम यहाँ लिख देते हैं vertically opposite angles are equal. मैंने शॉर्ट में लिखा, आप इसे कंप्लीट कर देना, वर्टिकली अपोजिट angles, ठीक है। ऐसे ही जो दूसरा एंगल है एस ओ क्यू हमारा हो गया, दूसरा एंगल ये पी ओ एस ले लेते हैं, एंगल पी ओ एस ये किसके बराबर होगा? ये होगा एंगल आर ओ क्यू के बराबर, ठीक है। और आर ओ क्यू हमने निकाल लिया 105, तो हम यहाँ लिख देते हैं इक्वल टू 105। रीजन इसका भी यही होगा, vertically opposite angles are equal. इस तरह से चारों एंगल आ गए। ये तो था देखिए एक तरीका जिसमें हमने क्या करा था, रेशियो दे रखे थे, हमने रेशियो के साथ में एक्स ले लिया था। पहला एंगल, पहला वाला जो एंगल फाइव एक्स, दूसरा वाला एंगल सेवन एक्स, और हमने क्या करा था, दोनों एंगल का सम 180 डिग्री करके एक्स निकाल लिया था, ठीक है। इस तरह से हमने बाकी एंगल निकाल लिए। अब दूसरा जो मेथड मैं बता रहा हूँ ना, जरा उसको आप समझिए, हो सकता है आपको वो ज्यादा आसान लगे। चलो देखो, जब भी रेशियो दे रखे होते हैं, पहले मैं, मैं आपको बताऊं, एंगल पी ओ आर है हमारा 5 पार्ट है इसका, और एंगल आर ओ क्यू हमारा 7 पार्ट, ठीक है। अब हमें एक काम कर सकते हैं, एंगल पी ओ आर को हम ऐसे लिख सकते हैं, एंगल पी ओ आर, देखो पहला वाले में मैंने बताया कि 5 पार्ट है, तो 5 अपॉन इन दोनों का टोटल 5 प्लस 7 कितना होगा, 12। और देखिए ये किन दो एंगल की बात चल रही है, इन दो एंगल की बात चल रही है, और इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इंटू 180 डिग्री। देखो ये बात तो आपको ये वाला जो मैंने तरीका बताया ना कि इन दोनों एंगल का सम 180 डिग्री linearpair, ये तो आपको आना ही आना चाहिए, ठीक है। यही कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे भी लगा दी कि इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा, तो 5 part upon total part into 180 degree, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर देते हैं, 12 से 180 को कैंसिल आउट कर देते हैं, 12 वन जा ट्वेल्व, सिक्स जीरो यानी कि, अ, सिक्सटी, यानी ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ठीक है। तो फाइव फिफ्टीन जा fifteen five seventy five degree direct आ गया एंगल पी ओ आर। ऐसे ही एंगल दूसरा वाला निकाल लेते हैं, R O Q, R O Q का जो पार्ट दे रखा था क्वेश्चन में ये 7 पार्ट है भाई, दोनों में फाइव इस टू सेवन था ना, तो आर ओ क्यू कितना 7 पार्ट, तो 7 यहाँ पर भी हम अपॉन में टोटल लिखेंगे, तो फाइव प्लस सेवन कितना 12, ठीक है।
तो जितना पार्ट है वो ऊपर लिखेंगे और नीचे उन दोनों रेशियो का जो जो नंबर है उनका सम, और इनटू इन दोनों एंगल का सम कितना, 180 डिग्री, 180 था इन दोनों का सम, तो इनटू हम कर देंगे 180 डिग्री, ठीक है। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, यहाँ से ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व बचेगा सिक्स जीरो सिक्सटी, तो ट्वेल्व फाइव जा sixty, seven into fifteen, seven into fifteen कितना जाएगा वन हंड्रेड फाइव डिग्री। देखिए ये भी बहुत आसान है, ठीक है, डायरेक्ट हमने निकाल दी, और सिस्टमेटिक तरीके से आपको करना हो तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, आपको जो सा मेथड अच्छा लगता है वो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो दो एंगल आगे, बाकी ये वाले दोनों एंगल हम इसी तरह से लिख देंगे जो हमने वर्टिकली अपोजिट एंगल करके निकले, यानी कि एंगल एस ओ क्यू लिखना है तो एंगल एस ओ क्यू कितना होगा, एंगल पी ओ आर के बराबर, तो रीजन इसका भी क्या होगा, वही सेम वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो कितना आ गया, पी ओ आर कितना था, सॉरी ये फिफ्टीन नहीं है, अच्छा हाँ सेवेंटी फाइव तो इसके लिए, फिफ्टीन तो ये कैंसिल आउट करके कोई बात नहीं, चलो सेवेंटी फाइव डिग्री रीजन क्या है इसका, वर्टिकली अपोजिट एंगल। और दूसरा एंगल, दूसरा एंगल है हमारा angle P O S, P O S कितना आ गया, एंगल आर ओ क्यू के बराबर, ठीक है, P O S R R O Q के बराबर, रीजन इसका भी वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है, तो रीजन सेम इसका होगा। इस तरह से ये एग्जाम्पल हमारा कंप्लीट हुआ। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जाम्पल के साथ। Okay, thank you.